सलम्हारीकम रह्मतुल्लाह दियर स्टूडेंट्स जैसा कि आपका एक्जमिशन आने वाला है और एस पर चॉइस बेसेड क्रेटिट सिस्टम आपके हर पेपर में आपको जो क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा उसमें तो सेक्शन होंगे सेक्शन वन ऊपजेक्टिव टाइपक वेश्चन सेक्शन टू डिस्कृटिव टाइपक्वेश्चनऑ अपजेक्ष़ कुेश्चन्सको इनके रसपॉंस्स को इलप करने देपको एक शेन दिया जाएगा जिसमें आपको objective type questions के responses को mark करना है उस sheet को OMR sheet कहते है optical mark reader sheet ये एक electronic document होता है जिसको फिर एक machine में field किया जाता है जो इसको automatically read करती है अब पिछले examination में देखा गया है कि मुच्टाब student जो है वो इस OMR sheet को सही तरीके से fill up नहीं करते हैं इसकी वज़े से फिर उनके result में problem आचाती है क्यांकि जब वो sheet machine को देया जाता है वो इसको correctly read नहीं कर पाती है जिसके वज़े से उनका result नहीं बन पाता है तो इस चीज़ को avoid करने के लिए हमने ये वीडियो बनाए है ताकि आप लोग पहले से ही ये सीख जाए कि OMR sheet को correctly कैसे fill up करना है और फिर जब आप examination में ये OMR sheet fill up करोगी तो इसको correctly fill up करोगी तो चलिए देखते हैं कि OMR sheet को कैसे fill up करते हैं इसके लिए क्या instructions और guideline से ओके तो पहले हम कुछ general guideline सेखते हैं कि OMR sheet को कैसे fill up करना है ये guideline is किसी भी OMR sheet को fill up करने के लिए जरूरी होती है चाहिए आप जो का आज से examination देने चाहरे हो इसमें या कोई और काम्टिटी examination है तो उसके लिए ये guideline जरूरी fill up करनी है तो ये क्या guideline is first number one इसमें है OMR sheet must be filled by blue और black ball pen तो इसको fill up करने के लिए आपको सिर्फ blue या black ball pen ही यूज करना है तो ना तो आप इसको fill up करने के लिए pencil यूज कर सकते है और ना ही आप gel pen यूज कर सकते है अगर आप लोगों ने OMR sheet को pencil या gel pen से fill up किया तो आपका paper reject हो जाएगा और इसकी evaluation नहीं होगी तो इस चीज को जहन में रखिए point number two यहां पे जो है that is completely dark in the required bubbles आपको जो OMR sheet दिया हुआ है उसमें जहां जहां पे आपको bubbles को fill up करना है चाहे आपकी जो information उसमें है role number वगेरा उसके लिए या जो आपका response है objective पे पे questions के लिए तो उन सब bubbles को completely darken करना है यहां पे example दिये हुई है तो आपको इनको completely darken करना है अब कुछ लटके क्या करते है या तो वो इन ovels को partially full करते है partially उनको fill करते है या वो boundary से बाहर चले जाते है जिससे इसका effect दूसरी जो side में इसके bubbles होते है उन पे पढ़ जाता है तो चुकि इस sheet को एक machine को read करना है और automatically उसको यह response से चक करने है तो अगर उसमें थोड़ी सी भी गलती आ जाएगी तो machine इसको read नहीं कर पाएगी जिसके वज़े से आपका paper evolve नहीं होगा जब paper evolve नहीं होगा तो आपका result बंद रहेगा तो इस चीज का खयार रखे कि bubbles को completely darken करना है तो इसके लिए time नहीं आराम से तो इसको fill up कीजिए then point number third है कि don't make any stray marks on the OMR sheet इस OMR sheet है मैंने पहली का कि इसको एक machine को field करना है तो इस पे कोई भी stray marks नहीं होनी चाहिए जैसे कि यहां पे आप देख रहे हैं इस sheet में कि कुछ students क्या करते हैं उनकी आदत होती है अपना sign जब जिस डपे में करना होता है उसे बाहर चले जाते हैं या कहीं पे लिख रहे होते हैं टिक्स देते हैं तो इस sheet को sensitively लेना है और इसमें कहीं पे भी इस किसम की कोई कोई mark नहीं होनी चाहिए और इसके अलावा don't go outside अलाच्टिर बॉंडरी जो बॉंडरी आपको दी गई है किसी response को fill up करने के लिए उन बॉंडरी से बाहर आप मत चाहिए क्योंकि अगर आप बाहर जाएंगे तो उससे दूसरे जो उसमें सेलस है वो effect हो जाएगी और मुशिन को इसको रियूड करने में problem हो जाएगी पॉइंट नमर फूर याद रखिए कि OMR sheet sensitive document है ना इसको pin करना है ना stable करना है ना punch करना है इसको कुछ भी नहीं करना है इसको totally जाएसे आप इसको receive करते हो इसको आपके जो question paper होगा है उससे काट के अलग फिर इसको कुछ नहीं करना है किसी चीज़ के साथ इसको pinis table नहीं करना है and finally point number five point number five आपको याद रखने चाहिए कि इसको fold भी नहीं करना है जैसे आप आपके question papers को याप आपके document इसको fold करते हो लेकिन इसको आप fold भी नहीं कर सकते कि अगर आप लोग भी नहीं कर सकते है तो इससे क्या हो जाएगा कि machine फिर इसको read नहीं कर पाएगी या भस जाएगा वहां पर document फिर से वही problem हो जाएगी है कि आपका paper evaluate नहीं होगा तो इन पांश चीजों का ख्याल जूरूरी रखना है कि सिर्फ blue black ball point पे न्यूज करना है bubbles को completely darken करना है और कोई stream mark इस पे नहीं डालना है alerted boundary से बाहर नहीं जाना है pin, staple कुछ भी नहीं करना है इसमें इसको किसी चीज के सा tie up tie नहीं करना है and last के इसको fold नहीं करना है यह अब मैं आपको देता हूँ sample OMR sheet कश्मी नुश्टी का आप जिस examination में आज appear होने जा रहे है तो इस examination में आपको कैसा OMR sheet मिलेगा उसमें कौन कुछ से sections है यहां पर मैं आपको सिखाता हूँ और उसको कैसे fill up करना है तो यह है कश्मी नुश्टी का sample उसका कश्मी नुश्टी का OMR sheet है आपके examination में आ रहा है तो यह है उसका टाइग्राम उसका एक sample तो इसको गोर से देखे और इसमें जो आप entries fill up करनी है उन पर उनको कैसे fill up करना है left right direction से करना है अगर कहीं पर blank रह गया है उसको क्या करना है वो मैं आपको यहां के बढ़ बताऊंगा first we can roughly divide हम उसको OMR sheet को इसके different sections उसको चार sections में divide कर सकते हैं अगर आप यहां पर पहला section देखोगे तो यह वाला section this is the first section तो इस section को हम naming section भी कह सकते हैं क्योंकि इस section में हम different names यहां पर मसला semester concepts का नाम course title है इसके अलावा candidate का कहान नाम है तो यह entries यहां पर बढ़नी है इसके अलावा यहां पर date बढ़नी है तो इसको हम naming section कह सकते हैं तो next हम देख सकते हैं दूसरा section इसमें इससे नीचे आता है जिसको हम signature section कह सकते हैं signature section in the sense कि यहां पर आपको candle को अपना signature करना पड़ता है यहां पर आपका signature है और नीचे invigilator का signature है तो इसको हम signature section भी कह सकते हैं तो यह दूसरा section है इसमें next we have response section तो यह जो है यह भी important section इसमें जिसको हम response section कह सकते हैं यहां पर जो आपको questions दिये हुए है आपके question paper में object to questions उनका response यहां पर आपको बरना है उनके answers आपको यहां पर बरना है हर question के लिए आपको चार choices मिलेंगी उन चार में से आपको एक fill up करना है आपको response section कह सकते है अब final section इसमें है जिसको हम identification section कह सकते है identification section के इस से identify होगा कि यह paper किसका है और यह identification machine के लिए machine को पदा चल जाएब कि यह paper किसके लिए है तो यह section बहुत ही critical है इसमें, यह याद रखना है, और important section है इसमें, सबसे ज्यादा errors जो होते हैं, वो इसे section में हो जाते हैं, so याद रखें, खयार रखें, यह जो section number two यहाँ पे दिया हुआ है, this is the most critical part of this YMR sheet, यहाँ पे सबसे ज्यादा students गल्दी करते हैं, नहीं fill कार पाते हैं सही तरीके से, जिसकी वज़ए से फिर machine को real करने में problem आ जाती है, और उनका result is easy रह जाता है, तो इस section को पूरे दियान के साथ fill up करना है, कैसे fill up करना है, वो मैं इसके बात दिखाऊंगा, तो यह section खयाल रखना है यहाँ पे, the identification section, यह identify करेगा इस sheet को कि यह कि student को belong करता है, किस paper का sheet है, और उसका जो question booklet है, हर question booklet की एक series होती है, कुन से series है, तो यह important part है इसमें, तो इसके लिए खयाल रखना है, अब आगे हम देखेंगे, एक एक करके इन sections को कैसे fill up करना है, चले, अब हम एक एक करके इन sections को देखते हैं, इनको कैसे fill up करना है, यह गोर से सुनिए, इनको कैसे fill up करना है, इसी के मताबिक आपको आपको आपको, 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 आपको ओमर शेटेस में कोई problem ना आए जाए, तो पहला section जो है, इसमें जो naming section है, जो मैंने भ फॉर्स्ट आपवाल यहां पे जब हम देखते हैं, तो first item जो इसमें है, that is date, यहां पे आपको date बरना है, नीचे दिया हुआ है, कि it should be ddmmyyyy, यहां आपको पहले date बरना है, जैसे कि आज date है, आज 8 है, तो 8, यहां पे 0, 8, इसके बढ़ मन्त बरना है, तो आज आज बहुता है, यहां पे 0, 8, यहां बहुता है, इसके बढ़ मन्त बरना है, तो आज है 9, 0, 9, तो अगर single digit काता है, तो उसके आगे 0 लगाईए, उसके बाद year आता है, तो year है 2018, यहां गया, तो यह आपका first section है, यहां पे date बरना है, तो यह आपको याद रहा गया, उसके बाद दूसरा section आता है semester, तो semester का मतलब है कि current semester जो आप दे रहे हो, कौन सा semester है, तो आपको खुद बता है, आप first semester का examination दे रहे हो, तो यहां पे लिखना है simply first, first semester का examination है, तो first semester लिखना है, उसके बाद आपको यहां पे course title देना है, course title का मतलब है, आप जिस paper में appear हो रहे हो, उसका नाम क्या है, जैसे कि आपको आज sociology में appear होना है, तो आप यहां पे sociology लिख सकते हो, sociology, तो यहां पे serial number होगा, जो आपके OMR sheet का number होगा, जिसे identify होगा, तो यहां को कुछ नहीं करना है, तो यह आपने पहला इसमें जो row है, वो fill up कर दिया, उसके बाद आता है हमारा दूसरा row, तो जिसमें आपको अपना नाम भारना है, capital letters में अपना नाम लिखना है यहां पे, तो जैसे for example, किसी student का नाम है माजद, तो मैं यहां पे लिखूँगा माजद, माजद, और अगर उसका नाम है माजद आहमदबाट, तो different parts आप देने, उनको separate करने के लिए एक space जोड़नी है, तो एक space में छोड़ना है, उसके बाद, तो हो गया, या उसके बाद अगर उसका नाम last में cast भी आता है, या उसका जो family name है वहां पे, but, तो capital letters में, आप यहां पे याद रखना है, कि यह जो डबे बच जाते हैं, जैसे यहां पे यह बच गए, इनको blank छोड़ना है, यह याद रखे, जहां पे भी आपको जो डबे बच जाएंगे, उनको बिलकुल blank छोड़ना है, उनको touch नहीं करना है, इन पे न तो कोई dash देन हैं, न कुरास देना है, कुछ भी नहीं, यह याद रखे, तो यह point यहां पे याद रखे, कि जो squares बच जाते हैं, rectangles बच जाते हैं, उनको वह इसे ही छोड़ना है, उनको कुछ भी नहीं करना है, तो यह हमने first section, जो naming section है, उसको fill up कर दिया, यहां पे, चले, अब हम आपके ओमर्शिट के सबसे important section, identification section को कैसे fill up करना है, वो देखते हैं, तो याद रखे, कि identification section जो इसमें है, this is the most important part of your OMR sheet, सबसे important है, यह, दूसरा कि सबसे ज्यादा errors इसमें होते हैं, तो यहां पे ज्यादा खेल रखना है, कि इसको कैसे fill up करना है, तो इसको fill up करना बहुत ही easy है, इसमें आपको खाली तीन ही entries देनी है, इस section में, जिससे आपका OMR sheet identify हो जाएगा, तो पहली entry जो आपको देनी है यहां पे, वो है, roll number, आपको अपना roll number यहां पे देना है, अब roll number आपको पता है, यह examination roll number है, जो आपको examination, कश्म निवर्श्टी के examination cell ने alert किया है, तो वो roll number यहां पे देना है, और यहां पे ख्याल रखना है, कि यह roll number आपका roll number slip पे भी होगा, तो वही roll number देना है, इसे के agonist आप attendance mark करते हो examination में, तो roll number correctly fill up करने के लिए आपको ख्याल रखना है, कि आपके लिए जो यहां पे cells दे हुए है, आपको 10 cells दे हो इसको fill up करने के लिए, लेकिन आपको roll number 10 digit का नहीं होगा, mostly 6 digit का होता है, या 7 digit या 4 digit का होता है, तो वो roll number यहां पे कैसे fill up करना है, ख्याल रखना है, कि उसको fill up करना है, from left right, तो left side से शुरू करना है, और फिर accordingly cells उसको fill up करना है, जो cells बच जाती है, उनको आईसे ही छोड़ना है, मैंने पहले ही के दिया, इतना ख्याल रखो कि जो cell बच जाती है, उसको कुछ भी नहीं करना है, नकराज देना है, उसको ब्लैंक छोड़ना है, तो left right उसको fill up करना है, अब left right जो मैं fill up करूंगा, तो for example, मेरा roll number है, one two three four, one, यहां पे मैं two लिखूंगा, यहां पे three, और यहां पे four, तो अब जो बच जाते हैं, यह जो cells यहां पे है, कितनी cells बच गी, six cells बच गी, इनको मुझे कुछ नहीं करना है, कुछ छेड़ चाड़ नहीं करना है, हमको ऐसे blank छोड़ना है, अब हर cell की agonist आपको नीचे एक bubble दिया हुआ है, ओबल दिया हुआ है, इसको आपको fill up करना है, मसलिए यहां यहां 1 है, तो 1 के agonist यहां पे 1 लिखा हुआ है, इसको यहां पे completely dargan करना है, इसी तरह 2, sorry, 2 के agonist, इस 2 को completely dargan करना है, 3 के agonist 3 को, और 4 के agonist 4 को, च्यूंकि मैं exactly नहीं कर पाता है, यहां पि मैं mouse को use कर रहा हूँ, तो यह थोड़े से उधर जाएगा, करना है, ठीक, once again, जो blank है, उनको कुछ नहीं करना है, उसके बाद, दूसरा section इसमें, that is, question booklet series, इसको आपको fill up करना है, यहां पे आपको question booklet दी हुई है, उस पे हर question booklet series, booklet पे एक series दी हुई है, a, b, c, d, 4 series होती है, यहां पे j तक दिया हुआ है, 10 series दी हुई है, लेकिन आपक इसको accordingly देखना है, कि question booklet पे ओपर series कौन सी है, यहां पे भी most students गलती कर जाते है, या तो इसको blank छोड़ देते है, या, sorry, या तो इसको blank छोड़ देते है, या यहां पे वो गलत series लिखते है, तो series correct होनी चाहिए, क्योंकि हर series में अलग-अलग questions है, और आपने चो questions attempt किये है, अगर आपने यहां पे, for example, series C थी आपकी, और आपने C series के questions attempt किये, और यहां पे लिख रहे हो A, जब में machine को feed करेंगे, वो आपके A वाले responses को chuck करेगी, जो कि आपने देनी है, आपने C वाले responses दे है, series की, तो आप जो है fail हो सकते है, तो इसके लिए आपको जरूरी है, यहा इसके नमबर C, और नीचे C के अगेंश्ट जो ओल दिया हुआ है, इसको completely darken करना है, ऐसे, बस हो गया, इतना करना है यहां पे, इसको ब्लैंक छोड़ना है, अगर ब्लैंक छोड़ दिया, तब भी मेरा paper evaluate नहीं होगा, अगर गलत बढ़ा, तो evaluate तो होगा, लेकि मैं fail हो ज यहां पे आपको paper का course code लिखना है, आपका paper कौन सा है, हर paper का एक code होता है, और दो चीज का बना हुआ होता है, उसमें आगे numbers होते हैं, और आगे digits, यह alphabet होते हैं, उसके बाद digits होते हैं, तीन digits होते हैं, for example, आपका education है, तो education का code, for example, for example, आपका education का code ED होगा, तो यहां पे आपको लिखना है E, उसके बाद लिखना है D, ठीक, और उसके बाद code होगा, for example, 116, 116, तो alphabet जो है, वो left side में लिखने हैं, और जो numbers है, वो right side में लिखने हैं, उसके बाद E के against E देखना है, कहां पे उसको fill up करना है, आप जूंकि वो section नीचे तक जाएगा, वो यहां पे नहीं है, तो आपको fill up करना होगा, तो, for example, अपल यहां पे E होगा, उसको fill up करना है, D के against D को completely darker करना है, होगा है, उसके बाद यहां पे one, one और six, बस इतना करना है, तो आपका question booklet का सबसे एहम section fill up हो जाएगा, यह course code आप कहां पे मिलता है, यह course code आपकी row number slip पे भी दिया हुआ है, जो आपके papers है, ED 216, ED 116, UR 216, वहां पे दिया हुआ है, और आपके जो question booklet आ रहा है, उस question booklet पे भी दिया हुआ है, तो याद रखे, इसको सही तरीके से fill up करना है, तो identification section के बाद जो हमारा section आता है, that is signature section, यह अब easy है, यहां पे क्या है, हर student को अपना signature करना होता है, तो आपको जो दिया हुआ है, आपको यहां पे इस required, यहां पे लिखाए, signature of the candidate, यह खिया हुआ है, यहां पे signature of the candidate दिया हुआ है, तो नीचे जो है, नीचे वाला invigilator के लिए है, तो यहां पे इसको use नहीं करना है, तो इस section को आपको फिल अप नहीं करना है, आपको उपर वाले पहले डबे को फिल अप करना है, और यहां पर आपको अपना सिगनेचर करना है, कहां पर करना है, इस स्पेस में जो यहां पर स्पेस दी हुए, इस स्पेस में आपको अपना सिगनेचर करना है, मसलना मेरा सिगनेचर में यहां पर करूँगा कुछ भी तो इन बॉंडरी इस बॉंडरी के बाहर में नहीं जाओंगा तो मुझे बॉंडरी दी हुई है इसी के अंदर में अपना signature करूँगा तो यह ज़रूर यह candidate का signature यहां पर होना चाहिए तो यह easy section है और दूसरे section में invigilator जो आपका sprint होगा या आपका जो वहां के invigilator होगा वह अपना signature करेगा तो इसको आपको कुछ नहीं करना है इसको blank छोलना है पहले बहले section पर अपना signature करना है तो यह easy है यहां पर उसके बाद चलिए next section हमारा आता है response section तो यह भी important section है आपका कि यहां पर आपको जो questions द चार options होंगे और उन चार options में से a character होगी वो character कौन सी है a b c d चार में से जो भी option character होगी उसको completely darken करना है मसलां for example यहां पर question number one दिया हुआ है और मैंने question paper पर question number one पर जो answer उसका आ रहा है for example c आ रहा है तो मुझे यहां पर c option को completely darken करना है complete darken कर दिया मैंने बस इतना करना है इसी तरह accordingly मुझे बागी responses को बरना है जितने भी है questions मुझे होंगे 40 questions आपके आते हैं और हर question के point 8 marks होते है यह total आपके जो question paper होते हैं तो वो marks आपको मिल जाएंगे तो यह multiple choice questions होते हैं तो यह response section भी carefully fill up करना है question देखना है question के अगें इस्टेज लेफ्ट साइड में यहां पर लिखा हुआ है तो यह question number दिया हुआ यहां पर और right साइड में इसी के responses दिया हुए चार में से एक को आपको fill up करना है तो यही 1,2,3,4,10 तक जाता है फिर 11,12,13 most of the students कुछ student आईसा भी करते हैं कि यहां पर 1 लिखते हैं तो 2 यहां पर चले जाते हैं अब देखना है question number कौन सा है यहां पर 11 दिया हुआ है तो 11 है तो question number 11 ही के responses दिया है राइड साइड में तो इसको भी carefully fill up करना है तो this was regarding the OMR sheet इसको कैसे correctly fill up करना है तो hope कि यह आपके लिए useful होगा और आप इन instructions के ख्यार रखके examination में जो paper आ रहा है उसको fill up करोगे so if you have more questions regarding OMR sheet आपको कोई doubt है कहीं पे तो इसके लिए आपको जूरूरी do ask your center superintendent जो आपका center में superintendent है या invigilators जो वहां पे staff आपका है invigilators है उनको पूछिए इससे पहले कि आप OMR sheet को fill up कीज़े क्योंकि आपको दूसरा OMR sheet कभी नहीं मिलेगा बिलकुल नहीं मिलेगा वो limited होते हैं तो पहले उसको fill up करने से पहले जुरूर अपने जो वहां पे staff है उनको पूछे कि यहां पे मुझे क्या बरने अगर आपको question के या आपका subject है उसका code पता नहीं है तो उनको पूछे तो उसके बाद उसको fill up कीजे तो thanks for watching the video तो good luck for your exams and we hope that you will do the best so thanks